प्यारेव द्यार्थियों साथ श्रीकाल स्वाक्त है तोड़ा मेरे यूट्यूब चैनल श्वराटे लोंदे विच चैनल नूँ सब्सक्राइब करो तेनाल ही वीडियो नूँ लाइक एते शेर जुरूर करना है आज जैसी पण जारेयां आउन वाले हाफते दे विच हो रहे P.A.S. जनी पंजाव चीमेंट सरवीन अलसबंदत प्रशना उप्तरांदी दहराई महात्मा गांदी जी दे राजनितक विचार क्योंकि इस शनीवार नूँ नती आठ दोयर वी नूँ यड़ा गूगल क्विज हो रहा है ओदे विच बारवी जमात दे इस लेसन दे करना है प्रशन नंबर एक महात्मा गांदी जी दा जनम कदों अते कि थे होया बहुत सब्सक्राइब क्वेश्चन है दोग तूबर ठारा सो नत्तर नूँ पूर बंदर गुजरात विखे क्योंकि शोटी एंकलासा देविच तुस्वी बहुत वार एप्रशन पढ़ चुक महात्मा गांदी जी नूँ राश्च्रे पिता किस ने क्या सी श्री शुबास चंदर भोष ने क्या सी महात्मा गाधिन सब तो पहला राश्च्रे पिता देनाव संपोधन कीता सी इस क्वेश्चन नु माहिच रखियो अगले स्लाइट दोते मैं तनूं कमपैरिζइन करना थोड़ा जा ता प्रशन नंबर चार महात्मा गांधी जी लिए सब तो पहला महात्मा शावदी वर्तों किस दुवारा कीते गई सी श्री रिबिंदर नात टैगोर दुवारा इसे लिए में तोनों क्या सी लाश्ट कॉशन थे कि थोड़ा फोकस रख्यो क्योंकि बच्चे इ श्री श्रुवास चंदर बोशने इसलिए ना दोना नावंदी चुप कन्फ्यूज नहीं होना ना दोनों क्वेश्चन में कठे से लिपड़ा रहा कि तोनों आपस देविच कन्फ्यूजन ना हो जावे कि जड़ी टरम सी ओ कीने कई सी कि दोनानों अलग तो ज्याद कर लो फिर थोड़े मायंड देविच सेट बन जेगा कि महातमा अर्विंदर नाट गोर जी ने रश्रेपता श्री श्रुवास चंदर बोशने के आसेगा स्तंतरता अंदौलन दे 1909 तो 1907 तक दे काल नों किस नाम नाल जाना जाना है गांदी काल महातमा गांदी जी अपना राजनित गोखले नों अपना राजनित गुरू मांदे सन एक उच पुस्तका ने जिननानू गांदी जी ने पढ़या सी और गांदी जी ना पुस्तका नों बहुत जादा प्रभावित होय सी अन्टू दा लास्ट पुस्तक दे लेख कदा नाम दसो जोहन रसकिन एन एसे ओन सिवल डिस ओबिडंस पुस्तक दे लेख कदा नाम दसो हैंडरी डैविड थोरियो दा किंगडम ओफ गॉड इस विदन यू पुस्तक दे लेख कदा नाम दसो टॉल स्टोई एतन पुस्तका ने जिनानों गांधी जी ने पड़या और गांधी जी दे जीवन ते इना वदवान ना दिया इना गल्लांदा बहुत ज़्यादा प्रभाव पया इस तो बात प्रशन नमबर दस गांधी जी राजनित कते आर्थक विकेंदरी करन दे पाकविच सन ठीक गल्त बिलकुल ठीक है जी गांधी जी किसे भी सजादेली सुदा आर्धी पर विर्ती पैदा करन दे हाकविच सन जी कि जिसने कोई क्राइम कीता है कोई जुर्म कीता है और एक सुदा आर्ध लिवना है ना किसनों को ठोड़ सजा दे नहीं है महात्मा गांधी जी वर्ण विवस्था दे हाकविच सन ठीक गल्त बिलकुल ठीक है जी थे बहुत वार बच्चे कंफ्यूज हो जान दे है वर्ण विवस्था दे हो हाकविच सी अर्थात अना दा मनना सी कि यड़ी वर्ण विवस्था अर्थात जीड़ा काम में कोई कर रहा है उस दे यड़ी अगली पीडिया ओही काम करे तो ओधिनल की होएगा कि लोकानों बेरजुगारी भी नहीं होएगी किसे फीड़ी कंफिडिशन भी नहीं होएगा और नाल येड़ा देविच चेड़ी है महार्त जादा होएगी क्योंकि बच्चा अपने माप्यां तो ही ओहीं कम सिखलेगा हाला कि उन्हों सकती ना लागू करन दे बाक विच नहीं सी उन्हादा मनना सी कि जेकर कोई चाहे किसे विशेशती देविच तो ओपना रजुगार बदल भी सकदा है पर उन्हादा फोकस यही सी कि हर व्यक्ति वरण विवस्था ओने चाहिदी है जिड़ा प्रवार देव इविच केड़ा विचार गांदी जीदा नहीं है राज हदन है वोडेश नहीं हिंसा विश्वाष वरग संगरश विश्वाष उदेश सब भी गोर्थ सब्व Node जी एड़ा विचाहरा वर्कस करत्या और Napoleon सहीन नहीं है को ग कर प्रजय श्वद्वाब छेगistant गांदी जी कहने सि राज साधन है उदेश नहीं राज जड़ है वेक्ति देलेई उदेश प्रापति साधन है पूरित न और वो कैन ओदेशते साधना चे घूड़े सबंदार थास चंगे ओदेशाली साधना दा चंगा होना भी जरूरी है पर हुं वर्ण विशुद रख कारणमाक्स देंफ आँकद सदाने गंदीजी जा गांधिजी न नहीं है मैं अधे यह ने आप्षन ने वर्थ रखना, हिज्रत हिंसक साधनainya दी वर्तों शांत में परोव त台त वदयार्त यह सानी देना जानगे होंगे कि जड़ा हिंसक साधना गांदी जी हमेशा हिंसा चुश्वाज कर दे सी इसलिए जड़ा सत्यागरा साधना न कदे भी हिंसक साधना दी वर्तों कर ले नहीं क्या है ये साधन नहीं है बाकी जड़े वर्त रखना हिजरत शाहतमी विरोध ये सारे गांदी जी सत्यागरा दे स अगला क्या प्रशन नम्बर 15 महातमा गांधी जी दे विचारां टे खिस दा प्रबाव आप याँ पॉस्तर कान सबसके अपने और जय्टे नहीं कि दे नाम कर आए उन्हाः गांधी जी दे विचारां टीटा। स्वार्थी होना अंधरुनी प्वितरता हिंसक विचार श्रिक विश्जाद नहीं सत्यागर्य होना पाप लालच नहीं होना पालन कर सकता तो पाव है किसे तो ना डरना पहली ऑप्शन है जिस जगह ते अत्याचार हो रहा है तानु शाट के चले जाना उस तो पाद यह ओप्शन थोड़ी सेटिंग ही लगी है अग्छी ऑप्शन है जिस जगह ते अत्याचार हो रहा है उस तानु शाट के चले जाना अगला प्रशन है लोगतं तो गांधी जीदा की पाव है उत्तर लोगतं तो गांधी जीदा पाव है आर्थिक अतराजनितिक विकिंद्री करन होना चाही है अर्था जडिया शक्तियां ने चाहिए उ राजनित्त तक ने आर्थिक और किसे एक हाथ जां थोड़ी लोकां को नहीं होने चाहिए दियां अगला प्रश्ना जी गांधी जी अंसार तर्म ते राजनिती वच गुड़ा समांद है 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 पर फिर भी तो D, अंडर्स्टेंडिंग देली इनन बिस्कस करना जुरूरी सी इसे करके मैं स्लाइट देवेचे ननों शामल कीता है गांधी जी राज नों कुदरती जा रभी संस्ता नहीं मान देशन अगला परशना जी गांधी जी अनुसार हिंसा दा अर्थ लिखो हिंसा गांधी जी जीवन दर्शन दा अनिकडमा आंगसी ओना देशेटे सारे वचार ने हिंसा देदा आर्थ नों किसे भी तरादी हिंसा दी गाल नहीं कर देगे इंसा दा शब्दी अर्थ शक्ती दी वर्तो करके किसे नूँ ना मारना है पर गांदी जी ने इंसा शब्दी अर्थ बहुत विशार रूप चलिया है उन्हाने इंसा नू आत्म की जा रभी इंसा शक्ती दस्या है उन्हान सारे इंसा तो पाव विचार जा शब्द जा काज प्राकारे किसे तब करकार्दे रिषाहिं आर्थार हम इंसा दा विषाल अर्थलिए कि सिर फिए डिःड़ के शीरीक नकसानी नीकिसे एपने विचाराना ज्याई शब्दांना ज्याग कम नाल भी दुख ज्यान अपसा नहीं पंचोना है गांधी जी तरम मते राजनीती दे समंधा वारे विचार दसो गांधी जी एमा प्रशन तोनों पहला करावी चुक्किया है मैं ताँ दो नंबर जा चार नंबर दा क्वेस्चन एड़ कीता कि तोनों देपारे होर अंडरस्टेंडिंग हो सके गांधी जी तरम रहत राजनीती दे सहना को सकता विच राजनीती दी कल butterfly वी नहीं किती जा सकती पर गांधी जीदा तरम किसे विशेश तरम और चार दबार के चीमत नहीं सी तोनों सारी आं विशह व्यापी तरम सी तो पहला में कोश्चन करा थी उधे चार ओप्शन सी तो मैं एक प्रश्री इसे लिए आड़ की तो नूँ सारी यां विदियां बारे पता लाग जाबे केडियां विदियां शामल को कि कई वरी कोश्चन आ जाना कि केड़ी सत्याग्रादी विदी नहीं है तो नूँ सारी य प्रमानी और ये लागने सिवलना प्रमानी हिजरत लाग गया वर्त रखना लाग गया ये छेवी ये सत्मी ये इस सत्याग्रादियां विदियां तो ये सी सड़ा आज दा शरीवार नूँ होनवाले पी एस दे टैशनार सबंदत प्रशनावत तरना दी दहराई अमीद है समझ लगया होएगा और वीडियो नों लाइक अट शेयर जुरूर करना है तनवाद